प्रश्न संख्या तीन, डिग्री फ़ारेनहाइट को डिग्री सेल्सियस में बदलें। तो फ़ारेनहाइट को सेल्सियस में बदलने के लिए पहले हमें बत्तीस घटाना होगा, उसके बाद पाँच से गुना और फिर नौ से भाग। फ़ारेनहाइट को सेल्सियस में बदलने के लिए बत्तीस घटाना होगा पहले, उसके बाद पाँच से गुना करना होगा और नौ से भाग, या पाँच बटा नौ से गुना करेंगे तो पाँच बटा नौ से गुना मतलब पाँच से गुना और नौ से भाग, तब हो जाएगा डिग्री सेल्सियस में। प्रश्न तीन का तीन का प्रश्न तीन का क्या है, उनसठ डिग्री फ़ारेनहाइट। तो पहले क्या करना होगा, पहले हमें उनसठ में से बत्तीस को घटाना होगा, ठीक है, उसके बाद पाँच से गुना करना होगा और उसके बाद नौ से भागा, ठीक है। इसको कोष्टक में ले लेंगे क्योंकि घटाना है, ठीक है, पहले घटाना है इसलिए इसको कोष्टक में रख कर लेंगे, क्योंकि अगर कोष्टक नहीं देंगे तो पहले गुना हो जाएगा, क्योंकि गुना घटाव से पहले होता है, इसीलिए पहले बत्तीस को घटाना है, उसके बाद पाँच गुना करना है और उसके बाद नौ से भाग दे देना है, तब ये आ जाएगा क्या में, डिग्री सेल्सियस में। तो उनसठ में से बत्तीस गया तो नौ में से दो गया सात, नौ में से दो गया सात, पाँच में से तीन गया दो, नौ में से दो गया सात, पाँच में से तीन गया दो, यानी सत्ताईस आ गया उनसठ में से बत्तीस घटाने पे, तो सत्ताईस गुना पाँच बटा नौ, तो गुना में है और नौ क्या है भागा में, तो नौ से हम इसको काट देंगे, नौ तिया सत्ताईस, कितना आ गया पाँच गुना तीन, पाँच बचा ऊपर में अंश में और तीन, पाँच तिया गुना में है तो पंद्रह, इसका उत्तर हो गया पंद्रह डिग्री सेल्सियस, पंद्रह डिग्री सेल्सियस। तो इस तरह फ़ारेनहाइट को सेल्सियस में हम बदल लेंगे। ख, ख में है अड़सठ डिग्री फ़ारेनहाइट, अड़सठ डिग्री फ़ारेनहाइट, तो इसको भी इसी तरह करेंगे, पहले बत्तीस घटाएंगे, अड़सठ माइनस बत्तीस, इसको कोष्टक में कर लेंगे, फिर पाँच गुना करेंगे और फिर नौ से भाग दे देंगे।
तो अड़सठ में से बत्तीस घटेगा तो पहले क्या होगा, आठ में से दो गया छः, छः में से तीन गया तीन, आठ में से दो गया छः, छः में से तीन गया तीन, गुना पाँच बटा नौ। नौ से छत्तीस कितना बार में कटेगा, चार बार में। यहाँ पे हम काट देंगे क्योंकि बटा में है। नौ चौक छत्तीस, चार पचे बीस डिग्री सेल्सियस। अड़सठ डिग्री फॉरेनहाइट बराबर कितना हो जाएगा, बीस डिग्री सेल्सियस। ग में एक सौ चार डिग्री फॉरेनहाइट तो बराबर हो जाएगा एक सौ चार, पहले हम बत्तीस घटाएंगे, फिर पाँच से गुना करेंगे और फिर नौ से भागा। तो घटाएंगे तो चार में से दो गया दो, दस, शून्य में से तीन गया यानी दस में से तीन गया सात, बहत्तर, फिर से चार में से दो गया दो, दस में से तीन गया सात, बहत्तर गुना पाँच बटा नौ, नौ आठी बहत्तर कट गया, नौ आठी बहत्तर, आठ पचे चालीस, तो आ गया कितना, चालीस डिग्री सेल्सियस। घ में एक सौ तेरह डिग्री फॉरेनहाइट है तो इसको भी हम लिख लेंगे। एक सौ तेरह में से पहले बत्तीस को घटाएंगे, फिर पाँच से गुना करेंगे और नौ से भागा देंगे, तो ये हो जाएगा डिग्री सेल्सियस में। तो एक सौ तेरह माइनस बत्तीस, तीन में से दो गया एक, एक, एक में से तीन गया यानी ग्यारह में से तीन गया आठ, तीन ग्यारह आठ, इक्यासी गुना पाँच बटा नौ हो जाएगा, नौ है बटा में तो नौ से इक्यासी कट जाएगा, नौ नौ इक्यासी, नौ पचे पैंतालीस डिग्री सेल्सियस। अब अड़ा, अड़ा में है एक सौ पाँच दशमलव आठ डिग्री फॉरेनहाइट, तो इसमें भी हम एक सौ पाँच दशमलव आठ माइनस बत्तीस, बत्तीस घटाएंगे, फिर इसको कोष्टक में कर लेंगे, गुना पाँच, पाँच से गुना करेंगे और नौ से भागा, तो घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, दशमलव आठ, पाँच में से तीन गया तो दो, दशमलव आठ दशमलव आठ ही रह जाएगा, पाँच में से तीन गया दो, दशमलव आठ, पाँच में से दो घटाएंगे तीन नहीं, पाँच में से दो घटाएंगे तो कितना आएगा तीन। अब शून्य में से तीन यानी दस में से तीन घटाएंगे तो सात, तो तिहत्तर दशमलव आठ हो जाएगा, गुना पाँच बटा नौ, नौ से इसको भाग देंगे, देखिए नौ से नौ अठी बहत्तर, नौ अठी बहत्तर, अब दशमलव देंगे, एक इधर आया तो अठारह हो गया, नौ दूनी अठारह, तो नौ से तिहत्तर दशमलव आठ को भाग देंगे तो कितना आएगा आठ दशमलव दो। ठीक है, अब आठ दशमलव दो को पाँच से गुना करेंगे, पाँच दूना दस, हाथ में रहा एक, आठ बचे चालीस एक इकतालीस, आठ बचे चालीस एक इकतालीस, और दशमलव के बाद एक अंक है तो यहाँ पे दशमलव दे देंगे, तो इकतालीस दशमलव शून्य डिग्री सेल्सियस। तो दशमलव के बाद शून्य लिखें या ना लिखें कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, तो बस हम इसको लिखेंगे इकतालीस डिग्री सेल्सियस इसका उत्तर, क्योंकि दशमलव के बाद शून्य का कोई मतलब नहीं है। तो इसका उत्तर कितना हो गया एक सौ पाँच दशमलव आठ डिग्री फ़ारेनहाइट बराबर इकतालीस डिग्री सेल्सियस। प्रश्न संख्या चार, जून में किसी दिन दिल्ली का ताप चालीस डिग्री सेल्सियस था, डिग्री फ़ारेनहाइट में इसका मान क्या होगा? तो प्रश्न चार में तो चालीस डिग्री सेल्सियस को क्या में बदलने के लिए कह रहा है, फ़ारेनहाइट में, तो हम लिखेंगे चालीस गुना नौ, चालीस को नौ से गुना करेंगे, फिर पाँच से भाग देंगे और इसमें हम घटा देंगे कितना बत्तीस, नहीं माफ़ कीजिएगा, जोड़ देंगे बत्तीस, ठीक है। तो ये हो जाएगा क्या में, फ़ॉरेनहाइट में। तो देखिए चालीस गुना नौ बटा पाँच, यानी चालीस को नौ से गुना करेंगे, उसके बाद पाँच से भाग देंगे, यानी बटा में पाँच लिख देंगे, पाँच से भाग देंगे तो पहले नौ से गुना करना है, फिर पाँच से भाग देना है और फिर बत्तीस जोड़ देना है, तो क्या में हो जाएगा, फ़ॉरेनहाइट में। तो पाँच से चालीस काटेंगे, पच्चीस अठी चालीस, आठ नंबर बहत्तर जोड़ बत्तीस। अब बत्तीस को बहत्तर के साथ जोड़ देना है क्योंकि आठ नंबर कितना आया बहत्तर, दो दो चार, दो दो चार सात तीन दस, एक सौ चार डिग्री फ़ॉरेनहाइट। तो जून में किसी दिन दिल्ली का ताप कितना था, चालीस डिग्री सेल्सियस, तो डिग्री फ़ॉरेनहाइट में कितना होगा, एक सौ चार डिग्री फ़ॉरेनहाइट। यानी जून में किसी दिन दिल्ली का ताप एक सौ चार डिग्री फ़ॉरेनहाइट था। फ़ॉरेनहाइट में सेल्सियस को फ़ॉरेनहाइट में बस बदलना है इसमें। प्रश्न संख्या पाँच, दिसंबर में किसी दिन पटना का ताप बयालीस दशमलव आठ डिग्री फ़ॉरेनहाइट था, डिग्री सेल्सियस में इसका मान बताएं। तो प्रश्न पाँच, बयालीस दशमलव आठ डिग्री फ़ॉरेनहाइट, इसे बदल देना है सेल्सियस में। तो फ़ॉरेनहाइट को सेल्सियस में बदलने के लिए क्या करते हैं, पहले बत्तीस घटाते हैं, ठीक है, फिर पाँच से गुना करते हैं और नौ से भागा। और सेल्सियस को फ़ॉरेनहाइट में बदलने के लिए नौ से गुना, फिर पाँच से भागा और तब जाके फिर बत्तीस से जोड़ते हैं। लेकिन इसमें पहले बत्तीस घटा देते हैं, फिर पाँच से गुना, फिर नौ से भागा। तो घटाएंगे इसको तो दशमलव आठ, दशमलव आठ, बयालीस दशमलव आठ को बत्तीस से घटाना, बत्तीस, बयालीस दशमलव आठ में बत्तीस घटाना है तो दशमलव आठ आ गया। अब देखिए दो में से दो गया शून्य, चार में से तीन गया एक, तो दस दशमलव आठ आ जाएगा। बयालीस दशमलव आठ से बत्तीस घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, दस दशमलव आठ गुना पाँच भागा नौ, नौ से इसको काट देंगे एक बार में, देखिए दस है तो एक बार में लगेगा, एक इधर गया यानी यहाँ पे दशमलव देंगे तो अठारह हो गया, नौ दूनी अठारह, तो एक दशमलव दो से कट गया, तो एक दशमलव दो गुना पाँच, बारह पच्चीस साठ, देखिए बारह पच्चीस साठ हो जा रहा है, तो यहाँ पे दशमलव देंगे क्योंकि दशमलव के बाद एक अंक है, इसलिए यहाँ भी दशमलव के बाद एक अंक होना चाहिए। डिग्री सेल्सियस, जिसको कि हम लिख सकते हैं बस छः डिग्री सेल्सियस, क्योंकि दशमलव के बाद शून्य का कोई मतलब नहीं है। छः डिग्री सेल्सियस इसका उत्तर हो जाएगा। तो बयालीस दशमलव आठ डिग्री फ़ारेनहाइट बराबर कितना हो गया, छः डिग्री सेल्सियस। तो दिसंबर में किसी दिन पटना का ताप कितना था, छः डिग्री सेल्सियस। प्रश्न संख्या छः, किसी दिन महत्तम ताप पैंतीस डिग्री सेल्सियस तथा न्यूनतम ताप बीस डिग्री सेल्सियस था, डिग्री फ़ारेनहाइट में ताप का अंतर बताएं। तो प्रश्न संख्या छः में पैंतीस डिग्री सेल्सियस को पहले हम फ़ारेनहाइट में बदलेंगे, ठीक है, दोनों को पहले फ़ारेनहाइट में बदलेंगे फिर घटाएंगे। तो पैंतीस डिग्री सेल्सियस को पहले फ़ारेनहाइट में बदलने के लिए नौ से गुना करेंगे, पाँच से भाग देंगे और बत्तीस जोड़ देंगे। तो पाँच सते पैंतीस, सात बार में कट रहा है, नौ सते तिरसठ जोड़ बत्तीस, तीन और दो पाँच, छः तीन नौ, कितना आ गया, पंचानवे डिग्री फ़ारेनहाइट। तो पैंतीस डिग्री सेल्सियस को हम पहले फ़ारेनहाइट में बदल लेंगे तो कितना आ जाएगा, पंचानवे डिग्री फ़ारेनहाइट। अब उसके बाद है बीस डिग्री सेल्सियस, तो बीस डिग्री सेल्सियस को भी हम फ़ारेनहाइट में बदलेंगे तो बीस गुना नौ यानी नौ से पहले गुना, फिर पाँच से भागा, फिर जोड़ बत्तीस। तो पाँच से बीस काट देंगे क्योंकि गुना भागा में है, तो पाँच चौक बीस, नौ चौक छत्तीस, छत्तीस जोड़ बत्तीस कितना आ गया, छः दो आठ, तीन तीन छः, अड़सठ डिग्री फ़ारेनहाइट। तो हम दोनों को फ़ारेनहाइट में बदल लिए हैं, पैंतीस डिग्री सेल्सियस को पंचानवे डिग्री फ़ारेनहाइट में और बीस डिग्री सेल्सियस को अड़सठ डिग्री फ़ारेनहाइट में, ठीक है। तो अब अंतर पूछ रहा है तो देखिए अंतर निकाल देंगे, तो लिखेंगे ताप का ताप का अंतर बराबर पंचानवे डिग्री फ़ारेनहाइट घटाओ अड़सठ डिग्री फ़ारेनहाइट, कितना आ जाएगा, पंद्रह में से आठ गया सात, ये हो गया आठ, आठ में से छः गया दो, सत्ताईस डिग्री फ़ारेनहाइट इसका उत्तर। जो भी फ़ारेनहाइट में जो निकाले हम उसको घटा देंगे। तो पंचानवे डिग्री फ़ारेनहाइट निकाले थे हम, पैंतीस डिग्री सेल्सियस बराबर, और बीस डिग्री सेल्सियस बराबर अड़सठ डिग्री फ़ारेनहाइट। तो ताप का अंतर, तो ताप का अंतर कितना हो जाएगा फ़ारेनहाइट में? पंचानवे डिग्री फ़ारेनहाइट माइनस अड़सठ डिग्री फ़ारेनहाइट कितना आ गया? सत्ताईस डिग्री फ़ारेनहाइट इसका उत्तर। तो किसी दिन का महत्तम ताप कितना था? पैंतीस डिग्री सेल्सियस, जो कि हो गया पंचानवे डिग्री फ़ारेनहाइट, और न्यूनतम ताप बीस डिग्री सेल्सियस जो कि हो गया अड़सठ डिग्री फ़ारेनहाइट। तो डिग्री फ़ारेनहाइट में ताप का अंतर बताएं, तो डिग्री फ़ारेनहाइट को बस घटा देना है दोनों को।